जय हिंद दोस्तों, मैं यश तोमर और आज आपका लेक्चर है सेंट्रल पब्लिक प्रोक्योरमेंट पोर्टल। चलिए तो आज के इस सब्जेक्ट पे बात करते हैं। सीपीपी क्या है? दोस्तों, इसका पूरा नाम सेंट्रल पब्लिक प्रोक्योरमेंट पोर्टल है। यह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा पब्लिश किया गया है। एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ किसी भी प्रकार का वस्तुओं का या सेवाओं का आदान प्रदान होता है। इसका उद्देश्य की बात करें कि इसका उद्देश्य क्या है, तो इसका उद्देश्य एक ऐसा प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराना है जिसके माध्यम से विभिन्न प्रकार के सभी मंत्रालय एवं सरकारी डिपार्टमेंट, जितने भी सरकारी डिपार्टमेंट है एवं अन्य एजेंसियां और अपनी ज़रूरतों के लिए एक दूसरे से जुड़ते हैं। सीपीपी पर क्या उपलब्ध है? यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट के सभी संगठन द्वारा मांगी गई टेंडर यानी कि जानकारियाँ, खरीद फरोख्त की संबंधी जानकारियाँ उपलब्ध रहती हैं एवं इसके साथ साथ ई टेंडरिंग से जुड़ी सभी साइटें भी इससे जुड़ी रहती हैं। यानी कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो डिपार्टमेंटली स्पेशल अपनी साइट पर डालता है तो वो भी इससे कनेक्ट है, वो जानकारियाँ उस पर भी मिलती रहती हैं। अभी अगर देखें कि ई पब्लिशिंग क्या है, तो टेंडर और इंक्वायरी संबंधी डिटेल जो अपलोड करने का एक माध्यम होता है ई पब्लिशिंग यानी कि इलेक्ट्रॉनिक पब्लिशिंग। इस साइट को ओपन करने के लिए लॉगिन आईडी एवं पासवर्ड की ज़रूरत पड़ती है एवं डिजिटल सिग्नेचर की इसमें आवश्यकता नहीं पड़ती है। आगे हम आपको बताएंगे कि डिजिटल सिग्नेचर की क्या होते हैं डीएससी और उनकी ज़रूरत कहाँ पड़ती है। इसके लिए केवल डिपार्टमेंट की एक संस्थान को अपनी एक यूजर आईडी बनानी पड़ती है और पासवर्ड बनाना पड़ता है। उसके बाद इस पर खरीद फरोख्त शुरू हो जाती है। ई पब्लिशिंग किसके लिए आवश्यक है अगर बात करें तो यह सभी शासकीय संस्थाएं, जितनी भी शासकीय गवर्नमेंट के जितने भी डिपार्टमेंट हैं, केंद्र सरकार से जुड़े सभी मंत्रालय एवं उनसे जुड़ी छोटी बड़ी सभी संस्थाओं की खरीद फरोख्त के लिए आवश्यक है। यह सभी प्रकार की खरीद फरोख्त चलती है। ये एक तरह का ऐसा व्यापार मेला बोल सकते हैं इसे कि ये ऐसा इलेक्ट्रॉनिक व्यापार मेला है जहाँ सभी प्रकार की जो भी आवश्यकताएं होती हैं, जिन चीज़ों की ज़रूरत होती है, उनका व्यापार होता है, उनका लेन देन होता है। इसमें कैश में लेन देन कम चलते हैं, कैश की जगह इसमें इलेक्ट्रॉनिक लेन देन चलते हैं। इसमें ये इलेक्ट्रॉनिक ही हमारी मेल आईडी मांगी जाती है, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर मांगे जाते हैं और जो अधिकारी होते हैं उनको पहले से चिन्हित कर दिया जाता है। अगर प्रोक्योरमेंट की बात करें कि प्रोक्योरमेंट क्या है, तो देश के कोने-कोने में सभी सरकारी संस्थाओं के लिए विभिन्न टेंडर के माध्यम से अपना फंड व्यय करने एवं विभिन्न प्रकार की सेवाएं, सामान एवं कार्यों को अर्जित करने का माध्यम है। यानी प्रोक्योरमेंट का मतलब है किसी भी प्रकार का एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहाँ हम कोई भी चीज़ खरीद सकते हैं। जैसे हमें जवानों के लिए मान लो ट्रेनिंग सेंटर है अपना, तो यहाँ जवानों के लिए कुछ सामान खरीदना है, किट का सामान, यूनिफॉर्म वगैरह ऐसा कुछ खरीदना है, तो हम यहाँ से वो उस पर हो रहा है, जेम पर हो रहा है, जितने भी है पब्लिश हो रहा है उनमें हम पसंद करेंगे और हम उनको खरीद सकते हैं। अब प्रोक्योरमेंट ई प्रोक्योरमेंट भी होता है। पहले प्रोक्योरमेंट जो डायरेक्टली ग्राउंड में चलते हैं, लेकिन ई प्रोक्योरमेंट यानी कि इलेक्ट्रॉनिक प्रोक्योरमेंट जो फिजिकली टेंडर एक्टिविटी को इंटरनेट टेक्नोलॉजी द्वारा पूरा करने का एक प्रोसेस है। यानी कि जो चीज़ पहले हम खरीदते थे ग्राउंड में जा कर के, ग्राउंड में जो कंपनियां होती थीं, जो एजेंसियां होती थीं, हम जो सामान उनसे खरीदते थे, आजकल वो सारा का सारा हमें ई प्रोक्योरमेंट पर मिल जाता है, पोर्टल पर मिल जाती है। हम उनकी साइटों को सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद हमें पता चल जाएगा कि वो हमें कहाँ सामान उपलब्ध करा सकते हैं, किस किस प्रकार का सामान उपलब्ध करा सकते हैं, उनकी प्राइस क्या है, रेट क्या है, और उनका टेंडर कितने दिनों में वो हमें सामान दे सकते हैं, कहाँ दे सकते हैं, इस तरह की जानकारी मिलती है। अगर डीएससी की बात करें कि डीएससी क्या होता है, तो इसका इसको हम एक इलेक्ट्रॉनिक मेल के रूप में या अपनी आईडी के रूप में यूज करते हैं कि हमारी जो आईडी है हम इसी के द्वारा प्रूफ किए जाते हैं। जहाँ भी हम जेम पर या किसी भी पोर्टल पर हम कोई भी सामान ख़रीदना चाहते हैं तो हम इस डीएससी के द्वारा, ये हमारे एक सिग्नेचर होते हैं जिनको पोर्ट पर जब हम वेरीफाई करते हैं तो एक साल का या दो साल के लिए उसका छत्तीस सौ से पैंतीस पैंतालीस सौ रुपये के बीच में कुछ इसका पैसा रहता है। आगे की क्लास में आपको बताएंगे किस प्रकार से किस कितने प्रकार के होते हैं। और डीएससी की आवश्यकता क्या है, अगर इस पे बात करें तो सीपीपी पर किसी भी प्रकार के टेंडर भेजने के लिए या प्राप्त करने के लिए हमें डिजिटल सिग्नेचर की आवश्यकता पड़ती है। यानी अगर आज हम या आप कोई चाहें कि हम उस पोर्टल पर किसी भी साइट को खोलकर अगर कुछ सामान ख़रीदना चाहें तो वो सामान हमें उपलब्ध नहीं होगा, क्योंकि हमारे सिग्नेचर वहाँ पहले से वेरीफाई नहीं है। यानी कि हम ई टेंडर द्वारा कोई भी सामान खरीदने के लिए वैलिड नहीं है। अगर हम किसी संस्था से जुड़े होते तो हमारा सिग्नेचर पहले से वहाँ वेरीफाई किया हुआ होता, उसके बाद हम किसी भी प्रकार के सामान को खरीदने के लिए वैलिड होते। तो दोस्तों डीएससी का हमें हमेशा टेंडर भेजने व प्राप्त करने के लिए डिजिटल सिग्नेचर जिसे डीएससी बोलते हैं उसकी आवश्यकता पड़ती है। इलेक्ट्रॉनिक पोर्टल पर स्वयं को यह प्रूफ करने का एक साधन है कि मैं वही हूँ जिसका ये सिग्नेचर है, और उसके द्वारा ही हम किसी भी प्रकार के सामान को खरीद सकते हैं। ये सामान खरीदने का एक आसान प्रक्रिया होती है और हमारा आईडी प्रूफ रहता है। अभी ज़रूरत देखें कि सीपीपी के लिए इसकी क्या रिक्वायरमेंट है, तो यदि कोई यूज़र अपनी टेंडर संबंधी जानकारी अपलोड करता है तो उसे इस साइट पर उपलब्ध फॉर्म भरकर अपनी यूज़र आईडी बनानी होगी। यूज़र आईडी के बाद इसमें एक डीएससी रहता है जिसमें सिग्नेचर दिखाई नहीं देता। आपने कई बार रेवेन्यू ऑफिस वगैरह देखे होंगे जहाँ पे सिग्नेचर होते हैं, जहाँ हम एक सादा कागज़ पर सिग्नेचर करते हैं, एक पेन जैसा रहता है पेन से, और वो उसमें फीड हो जाते हैं और उसके बाद वो उसमें सेव हो जाते हैं।
फ्यूचर में हम कभी भी अगर इस प्रकार की किसी भी कोई सामान को ख़रीदना चाहें तो हमारा वो सिग्नेचर हमारा आईडी प्रूफ होगा और हम वैलिड होंगे कि हम पोर्टल के द्वारा कोई भी सामान खरीद सकते हैं। अब यूज़र आईडी कौन कौन बना सकता है, क्या हम बना सकते हैं, आप बना सकते हैं? तो दोस्तों ऐसा नहीं है। सभी विभागों के जो नोडल ऑफिसर होते हैं, सभी विभागों के जो गजेटेड ऑफिसर होते हैं, जिन्हें कि टेंडर के लिए उनके विभाग अध्यक्ष द्वारा सीपीपी पर प्रकाशित किया जाता है। विभाग अध्यक्ष यानी कि आईजी, डीजी के द्वारा प्रकार जो है, जो पावर दी गई है, जैसे किसी कमांडेंट को कोई सामान खरीदना है तो उसके लिए पहले से जो आईजी या एडीजी, डीजी रैंक के जो अधिकारी रहते हैं वो वहाँ प्रूफ कर देते हैं कि जैसे हम ग्वालियर में हैं कि ग्वालियर में कौन सामान खरीदेगा, तो ग्वालियर के जो कमांडेंट हैं या डीआईजी हैं या जो भी सीनियर अधिकारी है वो इस सामान को ख़रीदेंगे, तो वो हमें पावर दे देंगे और हमारा आई जो है डीएससी जो डिजिटल सिग्नेचर है वहाँ हमारा सेव हो रहेगा एक या दो साल के लिए, और उतने समय तक हम कभी भी कोई भी सामान खरीद सकते हैं, यानी कि हमको वो प्रूफ मिल जाएगा और पावर मिल जाएगी ख़रीदने के लिए। अगर नॉर्मली में चाहे हम और आप तो नहीं खरीद सकते, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। दूसरा है, यदि मेरा टेंडर पहले से ही इंटर टेंडर गवर्नमेंट पर है तो क्या होगा? तो यदि मेरा टेंडर पहले से ही इस साइट पर पड़ा हुआ है तो वह स्वतः ही सीपीपी पर दिखाई देगा। ऐसा इसलिए क्योंकि इन सब साइटों को सीपीपी से जोड़ दिया गया है, यानी कि जो भी चीज़ हम इस पर डालेंगे वो हमें वहाँ दिखाई देगी। जैसे अगर यूट्यूब में हम नॉर्मली कोई वीडियो डालते हैं तो कोई भी देख सकता है क्योंकि सारी साइटें उससे जुड़ी हुई हैं। ठीक है, ऐसे ही इसका सिस्टम चलता है। अच्छा, क्या हो सकता है यदि मेरे डिपार्टमेंट को टेंडर मेरे डिपार्टमेंट की साइट पर प्रकाशित किए जाएं, यानी कि डिपार्टमेंट के कुछ टेंडर होते हैं वो डिपार्टमेंट की साइट पर डाल दिए जाएं तो क्या होगा? तो दोस्तों डिपार्टमेंट की भी साइटें हैं वो भी सीपीपी से जोड़ दी गई हैं, यानी कि डिपार्टमेंट की साइट पर डालने के बाद भी आप उनको सीपीपी पर देख सकते हैं और वहीं जानकारी उनकी बनी रहती है। बिड का वैधता का समय कितना होता है, जो बोली लगती है, जो निविदाएं होती हैं, तो यह टेंडर पर निर्धारित होता है कि निविदा का समय कितना होगा, इनका कोई फिक्स नहीं रहता है। आगे की क्लासों में जब इनके स्पेशल क्लास चलेंगी बिड की, उसमें आपको पता चलेगा। बाकी टेंडर स्वीकार करने वाली अथॉरिटी को निविदा शुरू करने, टेंडर का मूल्यांकन करने एवं समय को कम या अधिक बढ़ाने का अधिकार होता है। आगे अगर इसमें देखें कि इसमें कितना बेनिफिट है, रोज़ क्या चल रहा है, तो वर्तमान में जेम पर राज्य सरकारों की निविदाओं को मिलाकर लगभग एक लाख से अधिक टेंडर हैं सीपीपी पर। सीपीपी पर सालाना आठ से उन्नीस लाख करोड़ रुपए की निविदाओं की व्यवस्था हो रहती है और यह 2012 से प्रचालन में लगातार चल रही है। इसको और भी बढ़ाने का केंद्र सरकार का अनुमान चल रहा है कि केंद्र सरकार इसको इससे थोड़ा और अधिक बढ़ाने के लिए प्रयासरत है। सार्वजनिक खरीद के लिए बनाए गए ऑनलाइन पोर्टल में जेम से चालीस हज़ार करोड़ रुपए की व्यवस्था की गई है। सार्वजनिक खरीद व्यवस्था का पूरा का पूरा जोर अर्थव्यवस्था एवं निष्पक्षता व पारदर्शिता पर है। यानी कि पहले जो आप सुनते थे कि लोग पैसा खा लेते हैं, दस हज़ार की चीज़ को बीस हज़ार बता देते, बिल लगा देते हैं, ऐसा अब ख़त्म हो गया है क्योंकि ऑनलाइन इसमें सब कुछ दिखता है। जो हमारे सीनियर अधिकारी हैं उनको भी पता चलता रहता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही था। अगर इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, और अगर नहीं है तो इससे रिलेटेड अन्य जो भी आपको आपके चैप्टर हैं उनके वीडियो हम आपको इसी तरह भेजते रहेंगे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।